नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Sarkari Naukri Alerts पर। UPSSSC ने Dental Hygienist Recruitment 2023 की ऑफिशियल notification जारी कर दी है। इसको हिंदी में बोलेंगे दन्त स्वास्थ्य विज्ञानी और सभी कैटेगरी के बच्चों के लिए मात्र पच्चीस रुपये फीस है। दो सौ अट्ठासी टोटल पोस्ट है, बहुत बड़ी तो पोस्ट नहीं है, एवरेज भी नहीं है, एवरेज से बिलो एवरेज है, ठीक है। तो आप इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। UPSSSC PET 2022 का स्कोर कार्ड चाहिए इसमें, और वीडियो 2018 का री एग्जाम का भी डेट आ गया है। तो बात करेंगे इन सभी चीज़ों के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लास्ट तक देखिएगा और हाँ, लाइक ज़रूर करिएगा। इसके अलावा देख सकते हैं इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर है तीन एग्ज़ाम स्लैश टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री। और दोस्तों इसका इंपॉर्टेंट डेट्स इस प्रकार हैं। एप्लीकेशन फॉर्म भरने की जो डेट है वह 30 जून 2023 से लेकर के 20 जुलाई 2023 तक है और फी पेमेंट की लास्ट डेट जो है वह है 20 जुलाई 2023। तो 20 जुलाई से पहले पहले अपना फॉर्म भरना सुनिश्चित करें, क्योंकि लास्ट टाइम पे वेबसाइट भी स्लो हो जाती है तो वहाँ पर फॉर्म भरने में आपको दिक्कत होती है, ठीक है। अब करेक्शन डेट देख सकते हैं सत्ताईस सात दो हज़ार तेईस, सत्ताईस जुलाई दो हज़ार तेईस को करेक्शन लिंक ओपन होगा। अगर आपके फॉर्म में कोई दिक्कत होती है, कुछ गड़बड़ी होती है तो आप करेक्ट कर सकते हैं। वो भी कुछ लिमिटेड हैं जिनके बारे में हम आगे बात करेंगे कि कौन कौन सी जानकारी आप सही कर सकते हैं। अब एडमिट कार्ड जैसे ही आपका अवेलेबल होगा हम शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आपको बता देंगे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। अब चलिए शुरू करते हैं। एप्लीकेशन फ़ी देख सकते हैं, general, OBC, EWS, SC, ST, physically handicapped सभी के लिए पच्चीस रुपये है। अदर स्टेट के कैंडिडेट हैं तो भी आपकी पच्चीस रुपये फीस होगी और आप पेमेंट ऑनलाइन कर सकते हैं, ठीक है। ऑफलाइन भी पेमेंट कर सकते हैं। ऑफलाइन भाई साहब ई चालान के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। आजकल कोई ऑफलाइन पेमेंट नहीं करता है, तो इसकी मुझे लगता नहीं है कि इसकी कोई आवश्यकता है, मुझे लगता है इसको हटा ही देना चाहिए। अब एक देख सकते हैं आप, एक जुलाई 2023 तक आपकी एज लिमिट कितनी होनी चाहिए। मिनिमम एज देखिए सर आपकी 18 साल हो सकती है और मैक्सिमम एज आपकी 40 साल हो सकती है इस वैकेंसी के लिए, ठीक है दोस्तों। अभी आगे चलते हैं। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं डेंटल हाइजीनिस्ट। अब इसमें दो पोस्ट है, एक जनरल है और एक स्पेशल है, ठीक है। जनरल के लिए जो है दो सौ चौंसठ टोटल वैकेंसी है और स्पेशल के लिए 24 वैकेंसी है। अभी मैं स्पेशल और जनरल का आगे चलकर यहाँ पर डिफ्रेंशिएट आपको बताऊंगा। आप देख सकते हैं UPSSSC PET 2022 का स्कोर कार्ड चाहिए आपको दोनों में ही, ठीक है। और diploma in dental hygienist in any recognised university in India, ठीक है। डिप्लोमा चाहिए आपको डेंटल हाइजीनिस्ट में इस फॉर्म को भरने के लिए, मस्ट है ये, ठीक है। और रजिस्ट्रेशन चाहिए in UP state dental council. अगर आप किसी भी स्टेट में डिप्लोमा कर रखा है आपने, लेकिन registration UP state dental council में आपका होना चाहिए यह फॉर्म भरने के लिए। अब UPSSSC PET hygienist special के लिए भी चाहिए और डिप्लोमा भी चाहिए डेंटल हाइजीनिस्ट में और रजिस्ट्रेशन भी चाहिए डेंटल काउंसिल में यूपी में, ठीक है दोस्तों। अभी यहाँ पर देख सकते हैं जो इस साधारण वाला था, ठीक है, उसमें लंबवत आरक्षण कुछ इस प्रकार होंगे कि देख सकते हैं। पहले तो वेतनमान देख लीजिए, वेतनमान बहुत ही ज़रूरी है आपका। वेतनमान आपका तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये होगा, ग्रेड पे आपका बयालीस सौ लगेगा और लेवल आपका होगा सिक्स, ठीक है। ये दोनों में ही है।
दंत चिकित्सा विभाग स्पेशल और विशेष में। अब देखिए दंत स्वास्थ्य विज्ञानी डेंटल हाइजीनिस्ट सामान्य है और दंत स्वास्थ्य विज्ञानी डेंटल हाइजीनिस्ट विशेष चयन है, ठीक है। इसमें अनारक्षित का एक सौ छाछठ पोस्ट है, इसमें अनारक्षित का जीरो पोस्ट है, टोटल हो गया एक सौ छः। और अनुसूचित जाति का पोस्ट देख सकते हैं कैटेगरी वाइज, यहाँ पर छप्पन पोस्ट है सामान्य के लिए और स्पेशल के लिए ग्यारह पोस्ट है। अनुसूचित जनजाति का पाँच पोस्ट है सामान्य के लिए, स्पेशल के लिए तेरह पोस्ट है। अन्य पिछड़ा वर्ग का इकहत्तर है और स्पेशल के लिए जीरो है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के लिए ई डब्ल्यू एस के लिए छब्बीस छब्बीस पोस्ट है इसमें, इसमें जीरो है। और कुल टोटल पोस्ट हो गए दो सौ चौंसठ जो कि अस्थायी होंगे और इसमें चौबीस पोस्ट होंगे जो कि अस्थायी होंगे, ठीक है दोस्तों। ये जो अभियुक्ति होनी है ये आपकी अस्थायी होनी है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर देख सकते हैं क्षैतिज आरक्षण। अब जैसे कि आप विकलांग हैं या फिर दृष्टिहीन हैं या सैन्य भूतपूर्व सैनिक हैं या स्वतंत्रता सेनानी के बालक हैं, तो उस हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं कि कितनी वैकेंसियाँ आपके लिए अवेलेबल हैं इस पोस्ट में, ठीक है। आप यहाँ पर वीडियो को पॉज करके आराम से इस चीज़ को चेकआउट कर सकते हैं। कोई समस्या हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, हम जरूर आपकी समस्या का समाधान करेंगे। अभी यहाँ पर देख सकते हैं चयन प्रक्रिया। देखते हैं चयन का प्रकार इस प्रकार है कि प्रसंगत पदों पर चयन उत्तर प्रदेश पदों के लिए सीधी भर्ती रीति एवं प्रक्रिया नियमावली इतना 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 के अनुसार अपनाई गई नवीन आवेदन प्रक्रिया एवं द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली के अनुसार तथा उत्तर प्रदेश दंत स्वास्थ्य विज्ञानी और दंत मैकेनिक सेवा नियमावली उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार की जाएगी। मतलब आपको कुछ नहीं समझ में आया होगा, मैं बताता हूँ। देखिए अभी जो उत्तर प्रदेश की नई परीक्षा चयन प्रक्रिया है वह इस प्रकार है कि पहले आपको यूपी पेट का एग्जाम देना होगा। ये जैसे कि इसमें मांगा गया है यूपी पेट 2022 का आपका एग्जाम दिया होना चाहिए और आप उसमें कम से कम जीरो नंबर से अधिक और एब्सोल्यूट नंबर से अधिक नंबर आपके होने चाहिए, तभी आप यह फॉर्म भर सकते हैं। तो पहला आपका जो पेपर हो गया वो हो गया यूपी पेट का, ठीक है। अब दूसरा पेपर जो होगा वो इस पोस्ट से संबंधित पेपर आपका लिया जाएगा, वो आपका फाइनल स्टेज होगा, उसमें आपकी लिखित परीक्षा ली जाएगी और उसका सिलेबस वगैरह जो है वो अभी आया नहीं है, वो यहाँ notification में इन्होंने जारी किया था, इन्होंने इन्फॉर्म किया है कि उसका जो notification है सिलेबस का वो बाद में आएगा, तो जैसे ही आएगा हम आपको ज़रूर बता देंगे। अब इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं महत्वपूर्ण अनुदेश क्या है। उत्तर प्रदेश के आरक्षित श्रेणी में के सभी अभ्यर्थी आवेदन में अपना श्रेणी अवश्य अंकित करें, ठीक है। एक से अधिक आरक्षित श्रेणी का दावा करने वाले अभ्यर्थियों को केवल एक छूट जो अधिक लाभकारी होगी अनुमान्य होगी। अभ्यर्थी जो उत्तर प्रदेश राज्य के मूल निवासी नहीं, नहीं हैं उन्हें आरक्षण का लाभ अनुमन्य नहीं होगा, ऐसे अभ्यर्थी अनारक्षित श्रेणी के माने जाएंगे, ठीक है दोस्तों। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं संशोधन। हाँ, जैसे कि मैं बोला था कि जैसे आपका करेक्शन का जो डेट आता है दोस्तों, उसमें आप सभी जो सभी प्रकार की गलतियाँ उनका संशोधन नहीं कर सकते, कुछ लिमिटेड ही संशोधन आप कर सकते हैं और इसके लिए पैसा भी अधिक लगता है। तो कोशिश करें कि एक ही बार में फॉर्म बढ़िया से बढ़िया तरीके से सही से सही भर दें, क्योंकि बाद में जब आप फॉर्म में संशोधन करने बैठेंगे तो उसमें एक्स्ट्रा पैसा लगेगा, आपका ही नुकसान है, गवर्नमेंट का फ़ायदा है।
जैसे आप क्या संशोधन कर सकते हैं, नाम में वर्तनी की गलती है, पिता पति के नाम में वर्तनी की गलती है, पत्राचार का पता यानी करस्पॉन्डेंस एड्रेस में कुछ गलती है, अन्य व्यक्तिगत विवरण जैसे ई डब्ल्यू एस एवं क्षैतिज आरक्षण की श्रेणी आप चेंज कर सकते हैं, जाति की श्रेणी आप चेंज कर सकते हैं, लिंग जेंडर आप चेंज कर सकते हैं, आवेदन में अनिवार्य अधिमान अर्हता संबंधी दर्ज किया गया विवरण, ठीक है, ये भी आप चेंज कर सकते हैं। अब सिलेबस और एग्जाम पैटर्न क्या होगा, देखो सिलेबस और एग्जाम पैटर्न दोस्तों ऑफिशियल जो notification है वो मैंने पढ़ी, ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाके चेक किया, अभी इसका कुछ भी कुछ भी वो नहीं है, कुछ भी इन्होंने नोटिफाई नहीं किया है कि क्या सिलेबस होगा और क्या एग्जाम पैटर्न होगा। लेकिन जैसे पहले के जो पेपर होते थे उनके अनुसार और कुछ वेबसाइट के अनुसार जो कि मैंने चेकआउट किए, इसमें जैसे जो पेपर टू होगा आपका स्पोर्ट्स से रिलेटेड, उसमें दो पार्ट में पेपर होंगे। पहले पार्ट में जीके होगा, दूसरे पार्ट में Dental Hygienist से संबंधित क्वेश्चन होंगे। अब ये कितना सही है कितना गलत है यह सिलेबस आने के बाद आपको पता चलेगा, लेकिन आप अपनी तैयारी इस हिसाब से कर सकते हैं अगर आप इस फॉर्म को भर रहे हैं तो। इसके अलावा अब यह देख सकते हैं UPSSSC combined ग्राम विकास पंचायत अधिकारी एंड समाज कल्याण पर्यवेक्षक दी एग्जाम एडमिट कार्ड 2023 आ गया है, ठीक है। अब देख सकते हैं यह जो एप्लीकेशन था यह 30 मई 2018 को भरना शुरू किया गया था। लास्ट डेट इसकी 25 जून 2018 थी भरने की, फॉर्म भरने की, ठीक है। और जो इसका एग्ज़ाम कराया गया था वह तेईस, बाईस तेईस दिसंबर 2018 को कंडक्ट कराया गया था। भगवान की कृपा से हो गया था और भगवान की कृपा से अब यह टल भी गया है। 26-27 जून 2023 को इसका दोबारा से एग्ज़ाम होना है। क्यों होना है? क्योंकि पिछले एग्ज़ाम में कोई धांधली हो गई थी और इस कारण यह एग्ज़ाम दोबारा कराया जाना है। वैसे अभी भी तैयारियां जोर शोरों से शुरू हो गई होंगी कुछ ना कुछ गड़बड़ करने की, लेकिन आपसे उम्मीद करता हूँ आप अपना पढ़ाई लिखाई करिए और अच्छे से पेपर दीजिए। हो सकता है अगर आप मेहनत कर रहे हो, हंड्रेड परसेंट अपनी तैयारी कर रहे हो तो आपका यह एग्ज़ाम दोबारा से क्लियर हो जाए, ठीक है। तो ऑल the best इस एग्ज़ाम के लिए भी। और एडमिट कार्ड का लिंक इसका हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देंगे, वहाँ से जाकर के आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा हंड्रेड परसेंट ऐसे ही जेन्युइन अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस चैनल पे हमने सिर्फ हंड्रेड परसेंट जेन्युइन अपडेट डालने के लिए ये चैनल बनाया है। कुछ बहुत सारे चैनल इससे पहले मैंने देखे थे जिसमें वो लोग कुछ भी अपडेट डालते देते डाल देते थे, जैसे कि पहले वैकेंसी आई नहीं उससे पहले ही अपडेट डाल देते कि इतनी वैकेंसी आनी इतनी आनी और आती थी इतनी, ठीक है। तो उस हिसाब से हमने ये चैनल बनाया कि आपको हंड्रेड परसेंट जेन्युइन अपडेट मिल सके। तो आप चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। Instagram पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, at the rate Ankit ji one four three two मेरी Instagram I D है। Telegram चैनल का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहाँ से जाकर आप इस वीडियो की पीडीएफ पा सकते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार हंड्रेड परसेंट अब जेन्युइन अपडेट पाने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और आपकी कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।